जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel military lifeline में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाला है कि अब 10th के बाद भारतीय नौसेना को Indian Navy को कैसे join कर सकते हैं। Navy में ऐसी कौन सी एंट्री है जिससे आप सबसे कम क्वालिफिकेशन में Indian Navy को join कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, Indian Navy में अलग-अलग क्वालिफिकेशन में अलग-अलग जॉब हैं। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में 10th के बाद Indian Navy को कैसे join कर सकते हैं फुल इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। 10th के बाद आप मैट्रिक रिक्रूटमेंट एमआर के माध्यम से Indian Navy को join कर सकते हैं। Indian Navy एमआर की फॉर्म साल में दो बार आता है, जून और नवंबर दिसंबर महीने में आपको इसका फॉर्म भरना है। Indian Navy एमआर में आपको 3 पोस्ट देखने को मिलेगा, शेफ, स्टुअर्ट और हाइजीनिस्ट। दोस्तों कौन सी पोस्ट में आपको क्या काम होता है वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। पहले बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। दोस्तों Indian Navy एमआर में ज्वाइन होने के लिए आपकी जो एज है वो 17 से लेकर 20 ईयर के बीच में होना चाहिए और आपकी हाइट 157 सेंटीमीटर होना चाहिए। चेस्ट आपका 80 सेंटीमीटर नॉर्मल होना चाहिए और 5 सेंटीमीटर फुला होना चाहिए, मतलब 80 टू 85 होना चाहिए। और इसमें आपका जो वेट है वो हाइट के अकॉर्डिंग रखी जाती है। दोस्तों ये है Indian Navy एमआर की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। दोस्तों आप बात करते हैं इसकी सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। इसमें आपको 3 स्टेप मिलने वाला है, written test, physical standard test और मेडिकल टेस्ट। दोस्तों रिटन टेस्ट में आपका सीबीटी होगा, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, जिसमें आपको 50 क्वेश्चन देखने को मिलेगा और टाइम मिलेगा 30 मिनट। इसमें आपको निगेटिव मार्क भी होता है, 0.25 निगेटिव मार्क है। अगर आप 4 क्वेश्चन गलत कर दिया तो आपको एक 1 मार्क काट की जाएगा। Physical standard test, physical test में आपका 1600 मीटर की रनिंग होने वाला है और आपको टाइम मिलने वाला है 7 मिनट और 20 स्क्वाट लगाना है। स्क्वाट मतलब उठक बैठक लगाना है और आपको 10 पुशअप लगाना है। फिजिकल के बाद आपका दोस्त मेडिकल टेस्ट होगा। मेडिकल टेस्ट आर्म फोर्सेस का जिस तरह से मेडिकल होता है, Indian Navy में भी उसी तरह मेडिकल होगा। आपकी बॉडी का हर पार्ट चेक की जाएगी, अगर कहीं पर भी छूट मिले तो आपको बाहर कर दी जाएगी। दोस्तों मेडिकल टेस्ट होने के बाद आपका मेरिट लिस्ट आएगा। दोस्तों आप बात करते हैं Indian Navy एमआर की पोस्ट में क्या-क्या काम होता है उसके बारे में। इसमें आपको 3 पोस्ट देखने को मिलेगा, शेफ, स्टुअर्ट और हाइजीनिस्ट। शेफ में आपको कुकिंग करना होता है, वेज नॉन वेज दोनों बनाना होता है और रेशन का हिसाब निकास भी करना होता है। अगर आपको खाना बनाना पसंद नहीं तो आप शेफ की पोस्ट में अप्लाई मत करो। स्टुअर्ट, स्टुअर्ट में आपको ऑफिसर को खाना परोसना होता है, सर्विस की अकॉर्डिंग अलग-अलग काम भी होता है। हाइजीनिस्ट की पोस्ट में आपको क्लीनिंग का काम होता है, शिप, रूम ये सारे क्लीन करके रखना पड़ता है हाइजीनिस्ट की पोस्ट में।
सर्विस के अकॉर्डिंग अलग-अलग काम भी होता है। अब बात करते हैं दोस्तों Indian Navy एमआर की पोस्ट में सैलरी कितनी मिलती है। दोस्तों ट्रेनिंग के टाइम आपकी सैलरी जो दी जाती है वो 14,600 दी जाती है। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपकी जो सैलरी है वो 21,000 से लेकर 70,000 के बीच में होता है। दोस्तों आई होप ये जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करना और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो मिलती है अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद।